अक्षांश, देशांतर, समय और वास्तविक तिथि रेखा। अक्षांश और देशांतर रेखाएँ पृथ्वी पर खींची गई कोई वास्तविक रेखाएँ नहीं होती हैं, बल्कि ये दोनों ही रेखाएँ ग्लोब पर खींची गई काल्पनिक रेखाएँ होती हैं। ग्लोब परउत्तर से दक्षिण की ओर खींची गई रेखाएँ अर्द्ध वृत्त देशांतर रेखाएँ या वृहद वृत्त देशांतर रेखाएँ कहलाती हैं। जबकि ग्लोब के ऊपर पश्चिम से पूर्व की दिशा में खींची गई परस्पर समानांतर रेखाओं को अक्षांश रेखा कहते हैं। पृथ्वी को दो गोलार्द्धों में विभाजित करने वाली काल्पनिक रेखा को विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा कहते हैं। विषुवत रेखा ग्लोब पर पश्चिम से पूर्व की ओर खींची गई एक काल्पनिक रेखा है। भूमध्य रेखा पृथ्वी को उत्तरी गोलार्ध तथा दक्षिणी गोलार्ध के रूप में विभाजित करती है। विषुवत रेखा से उत्तर या दक्षिण में किसी भी बिंदु से पृथ्वी के केंद्र से मापी गई कोणीय दूरी अक्षांश रेखा कहलाती है। अक्षांश रेखाएँ प्रत्येक एक डिग्री डिग्री के अंतराल पर दोनों ध्रुवों तक खींची गई हैं। इस प्रकार यदि विषुवत रेखा से प्रत्येक एक डिग्री के अंतराल पर ध्रुवों की ओर अक्षांश रेखाएँ खींची जाएँ, तो 90 डिग्री उत्तरी गोलार्ध तथा 90 डिग्री दक्षिणी गोलार्ध तक अक्षांश रेखाएँ खींची जा सकती हैं। इस प्रकार ग्लोब पर एक एक डिग्री के अंतराल पर खींची गई अक्षांश रेखाओं की संख्या शून्य डिग्री अक्षांश रेखा को मिलाकर कुल एक सौ इक्यासी अक्षांश रेखाएँ होंगी। वास्तव में अक्षांश रेखाएँ रेखा नहीं है, बल्कि ये एक वृत्त हैं। ये वृत्त पृथ्वी को चारों ओर से घेरे हुए हैं। इस प्रकार पृथ्वी पर कुल अक्षांशीय वृत्तों की संख्या डिग्री अक्षांश वृत्त को मिलाकर एक आठ एक अक्षांश वृत्त हैं।
ग्लोब पर विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा सबसे लंबी अक्षांश रेखा है तथा 90 डिग्री उत्तरी अथवा दक्षिणी अक्षांश रेखा सबसे छोटी अक्षांश रेखा है। विषुवत रेखा के उत्तर तथा दक्षिण में ध्रुवों की ओर जाने पर अक्षांश रेखाओं की लंबाई घटती जाती है। 90 डिग्री उत्तरी अथवा दक्षिणी अक्षांश रेखा एक बिंदु के रूप में देखी जाती है। भूमध्य रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है। कुछ महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाओं को विशेष नाम दिया गया है, जिनका विवरण निम्नलिखित है। तेईस दशमलव पाँच डिग्री उत्तरी अक्षांश। कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। तेईस दशमलव पाँच डिग्री दक्षिणी अक्षांश। मकर रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकोन। छियासठ दशमलव पाँच डिग्री उत्तरी अक्षांश। आर्कटिक वृत्त, आर्कटिक सर्कल। छियासठ दशमलव पाँच डिग्री दक्षिणी अक्षांश। अंटार्कटिक वृत्त, एंटार्क्टिक सर्कल। नब्बे डिग्री उत्तरी अक्षांश। उत्तरी ध्रुव, नॉर्थ पोल। नब्बे डिग्री दक्षिणी अक्षांश। दक्षिणी ध्रुव, साउथ पोल। शून्य डिग्री अक्षांश। विषुवत वृत्त या भूमध्य रेखा, इक्वेटर। अक्षांश रेखाएँ काल्पनिक रेखाएँ हैं। धरती पर जिन स्थानों से ये काल्पनिक रेखाएँ गुजराती हैं, वहाँ दो अक्षांश रेखाओं के मध्य की दूरी एक डिग्री अर्थात 111 किमी शून्य होती है, जो दो अक्षांश रेखाओं के मध्य समान रहती है। पृथ्वी पर उत्तरी ध्रुव से लेकर दक्षिणी ध्रुव तक खींची गई रेखाओं को देशांतर रेखा कहते हैं। प्रत्येक देशांतर रेखा एक ध्रुव से शुरू होती है और दूसरे ध्रुव तक जाकर मिल जाती है। अक्षांश रेखाएँ रेखा न होकर बल्कि एक वृत्त हैं जो कि पृथ्वी को चारों तरफ से घेरती हैं।
जबकि देशांतर रेखाएँ वृत्त न होकर बल्कि रेखाएँ हैं जो एक ध्रुव से शुरू होकर दूसरे ध्रुव पर समाप्त हो जाती हैं। प्रत्येक गोलाकार वस्तु 360 डिग्री की होती है, इसलिए पृथ्वी को भी 360 डिग्री में विभाजित किया गया है। देशांतर रेखाएँ एक डिग्री के अंतराल पर खींची गई हैं, अतः कुल देशांतर रेखाओं की संख्या 360 है। वह देशांतर रेखा जो लंदन के ग्रीनविच से होकर गुजरती है, उसे हम शून्य डिग्री देशांतर रेखा कहते हैं। शून्य डिग्री देशांतर के पूर्व में स्थित देशांतर रेखा को पूर्वी देशांतर रेखा तथा शून्य डिग्री देशांतर के पश्चिम में स्थित देशांतर रेखा को पश्चिमी देशांतर रेखा कहा जाता है। ग्रीनविच रेखा को प्रधान्याम्योत्तर रेखा भी कहा जाता है। पृथ्वी अपने अक्ष पर 360 डिग्री घूमने में कुल 24 घंटे का समय लगाती है। अतः पृथ्वी को एक डिग्री घूमने में चार मिनट का समय लगता है। अतः प्रत्येक देशांतर के मध्य चार मिनट का अंतर पाया जाता है। पृथ्वी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व की दिशा में घूमती है, इसलिए सूर्योदय सबसे पहले पूर्व दिशा में होता है। उदाहरण के लिए अगर देखा जाए तो भारत में अरुणाचल प्रदेश में सूर्योदय सबसे पहले होता है, जबकि भारत में ही गुजरात राज्य में अरुणाचल प्रदेश से दो घंटे बाद सूर्योदय होता है, क्योंकि गुजरात अरुणाचल प्रदेश से लगभग 30 डिग्री पश्चिम में स्थित है। शून्य डिग्री देशांतर रेखा से पूर्व की दिशा में समय आगे होता है, जबकि शून्य डिग्री देशांतर रेखा के पश्चिम की दिशा में समय पीछे होता है। ऐसा पृथ्वी के पश्चिम से पूर्व दिशा में घूर्णन के कारण होता है। यदि शून्य डिग्री देशांतर रेखा पर 12 बज रहे होंगे तो 15 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा पर दोपहर का एक बज रहा होगा। इस नियम के अनुसार भारत का समय लंदन के समय से पाँच घंटा तीस मिनट आगे है।
एक ही देश से होकर अनेक देशांतर रेखाएँ गुजरती हैं। उदाहरण के लिए भारत के सबसे पश्चिमी छोर पर अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर रेखा तथा इसके पूर्वी छोर पर सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है। यदि इन दोनों देशांतर रेखाओं के मध्य में अंतर देखा जाए तो कुल 30 डिग्री देशांतर रेखाओं का अंतर प्राप्त होता है। अतः दोनों देशांतर के मध्य दो घंटे का अंतर पाया जाता है। अधिक देशांतरीय विस्तार वाले देशों में पूर्वी छोर का समय पश्चिमी छोर के समय से अलग हो जाता है। इस समय के अंतर को समाप्त करने के लिए, जिससे सभी राज्यों के समय में समानता रहे, हमने किसी एक देशांतर रेखा को मानक समय स्वीकार कर लिया है। भारत में पाँच डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा के समय को भारत का मानक समय रेखा स्वीकार किया गया है। बयासी दशमलव पाँच डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा प्रयागराज के नैनी से होकर गुजरती है। अतः प्रयागराज का समय पूरे भारत का समय माना जाएगा। पाँच डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा भारत के पाँच राज्यों उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश से होकर गुजरती है। भारत का मानक समय पाँच डिग्री पूर्वी देशांतर है, इसलिए लंदन के ग्रीनविच समय रेखा से यह पाँच घंटा तीस मिनट आगे है। अतः यदि ग्रीनविच पर दोपहर के बारह बज रहे होंगे तो भारत में प्रयागराज में पाँच बजकर तीस मिनट होगा। इस प्रकार यदि बयासी दशमलव पाँच डिग्री पश्चिमी देशांतर का समय ज्ञात करना हो तो तब ग्रीनविच समय में बयासी दशमलव पाँच डिग्री पश्चिमी देशांतर के समय को कम कर दिया जाएगा। उदाहरण के लिए यदि ग्रीनविच पर दोपहर का बारह बज रहा होगा तो इसमें से पाँच घंटा तीस मिनट कम कर दिया जाएगा। अतः बयासी दशमलव पाँच डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा पर सुबह के छह बजकर तीस मिनट होगा।
विषुवत रेखा पर दो देशांतर रेखाओं के मध्य सर्वाधिक दूरी होती है। जैसे जैसे हम ध्रुवों की ओर बढ़ते जाते हैं, दो देशांतर रेखाओं के मध्य की दूरी कम होती जाती है। विषुवत रेखा पर दो देशांतर रेखाओं के मध्य की दूरी 32 किमी शून्य होती है। देशांतर रेखाओं को पूर्वी देशांतर रेखा तथा पश्चिमी देशांतर रेखाओं में बांटा गया है। इसलिए यदि देशांतर रेखाओं को दो बराबर भागों में विभाजित किया जाए तो 180 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा तथा 180 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा होती है। शून्य डिग्री देशांतर रेखा के ठीक पीछे 180 डिग्री देशांतर रेखा को 180 डिग्री पूर्वी तथा पश्चिमी देशांतर रेखा कहा जाता है। अर्थात 180 डिग्री पूर्वी और पश्चिमी देशांतर रेखा अलग-अलग न होकर बल्कि यह एक ही रेखा होती है। पृथ्वी अपने अक्ष पर 24 घंटे में एक चक्कर पूरा करती है, इसलिए शून्य डिग्री देशांतर रेखा से 180 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा का समय 12 घंटा आगे तथा 180 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा का समय 12 घंटा पीछे होता है। इसलिए यदि 180 डिग्री पूर्वी देशांतर पर दिन मंगलवार हो तो 180 डिग्री पश्चिमी देशांतर पर दिन एक दिन पीछे अर्थात सोमवार होगा। अतः यदि कोई नाविक 180 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को पार कर जाता है तो वह अपने घड़ी को एक दिन पीछे कर लेता है। 180 डिग्री देशांतर रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है। टैग अक्षांश देशांतर Facebook Twitter Reddit. Previous article ज्वार भाटा और सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण। Editorial team.